Audio Jungle.
Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, मैं हूं ज्योति और हमेशा की तरह मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि अगर आपकी भी एलआईसी की पॉलिसी लैप्स हो गई है, बंद हो गई है, तो आप उसको कैसे चालू करवा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये जानने से पहले हम आज की वीडियो में ये जान लेते हैं कि कौन सी पॉलिसी आपके कितने दिन के बाद लैप्स हो जाती है और अगर आपकी भी पॉलिसी लैप्स हो गई है तो कैसे आप उसको चालू करवा सकते हैं। और रिवाइवल से जुड़े हुए अगर आपके भी कोई सवाल है तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके सवालों का जवाब ज़रूर दूंगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक पहुंचती रहे। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं और चलते हैं हमारी वीडियो के अंदर। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि काफ़ी सारे रीज़न से आपकी जो एलआईसी की पॉलिसी होती है वो लैप्स हो जाती है, यानी कि जब आप अपनी पॉलिसी का जो प्रीमियम है उसको टाइम टू टाइम नहीं भरते हैं तब आपकी पॉलिसी बंद हो जाती है और उस बंद पॉलिसी को चालू अगर आप लोग करवाना चाहते हैं तब आपको अपनी जो आपकी सर्विसिंग ब्रांच है वहाँ पर जाना होता है या फिर जो एजेंट है उसको आपका ये काम करना होता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि कौन सी पॉलिसी आपके कितने दिन बाद लैप्स हो जाती है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम लोग बात करें नॉर्मल प्लान की एलआईसी में, जो कि इंडोमेंट प्लान होते हैं हमारे, endowment, money back. So friends, इन प्लान्स में क्या होता है कि अगर आपकी पॉलिसी को अभी एक साल या फिर दो साल हुए हैं तो अगर आप अपनी पॉलिसी का प्रीमियम छः महीने तक नहीं भरते हैं तब आपकी पॉलिसी लैप्स हो जाती है। दोस्तों, अगर आपकी पॉलिसी नई है, बिल्कुल फ्रेश है और आपकी पॉलिसी इंडोमेंट, मनी बैक या फिर जीवन लाभ, जीवन उमंग, जीवन आनंद, इस टाइप के प्लान है, तो अगर आपने अपनी पॉलिसी का एक साल या फिर दो साल हुआ है तब आप अगर अपनी पॉलिसी में छः महीने तक प्रीमियम नहीं भरते हैं तो आपकी पॉलिसी छः महीने के अंदर लैप्स हो जाती है। इसी के साथ अगर आपकी पॉलिसी पुरानी हो चुकी है और पाँच साल से ज़्यादा चल चुकी है और आपकी पॉलिसी इंडोमेंट है या फिर मनी बैक टाइप के इस टाइप के आपके प्लान हैं तो फिर ऐसी पॉलिसी एक साल के अंदर लैप्स हो जाती हैं। यानी कि अगर आप अपनी पॉलिसी में एक साल तक प्रीमियम नहीं भरते हैं तो जैसे ही आपकी पॉलिसी का एक साल होता है, प्रीमियम ना भरे हुए वैसे ही आपकी पॉलिसी लैप्स हो जाती है। अब फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं टर्म इंश्योरेंस की। तो फ्रेंड्स, अगर आपने भी टर्म इंश्योरेंस लिया है तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं कि वो कितने समय बाद लैप्स हो जाता है, सो फ्रेंड्स, अगर आप अपने टर्म इंश्योरेंस में अगर एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि आपकी जो मंथली का आपका मोड है या फिर हाफ़ ईयरली आपका प्रीमियम जाता है। सो फ्रेंड्स, आपको क्या करना होता है कि जो ग्रेस पीरियड आपको मिलता है, आपकी ड्यू डेट एंड हो जाने के बाद आपको तीस दिन का एक्स्ट्रा जो टाइम मिलता है उसे हम ग्रेस पीरियड कहते हैं। तो अगर उस ग्रेस पीरियड के अंदर में ही आप अपनी टर्म इंश्योरेंस या फिर healthinsurance है जो आपका एलआईसी का, अगर आप उसको ग्रेस पीरियड के अंदर में ही जमा करवा देते हैं तब आपका इंश्योरेंस लैप्स नहीं होता है। लेकिन अगर आप ग्रेस पीरियड के बाद अपनी पॉलिसी को जमा करवाते हैं तब ग्रेस पीरियड एंड होते ही आपकी जो पॉलिसी होती है वो लैप्स हो जाती है, उसमें बिल्कुल भी आपको एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलता है। नॉर्मल प्लान की बात करें तो ये हमारे जो है कम से कम छः महीने बाद लैप्स हो जाता है। अगर आपकी पॉलिसी पुरानी है तो एक साल बाद लैप्स होते हैं। लेकिन जो हमारे टर्म इंश्योरेंस होते हैं, healthinsurance होते हैं और एसआईपी होती है फ्रेंड्स, ये हमारी जो है ग्रेस पीरियड के अंदर में ही लैप्स हो जाती है, यानी कि बंद हो जाती है। अब दोस्तों, अगर आपकी भी पॉलिसी बंद हो गई है तब आपको करना क्या है? दोस्तों, अगर आपकी पॉलिसी तीन साल से ज़्यादा चल चुकी है और बाय मिस्टेक आपसे पॉलिसी आपकी बंद हो गई है और आप उसको चालू करवाना चाहते हैं तो आप उसको चालू करवा सकते हैं। फ्रेंड्स, चालू करवाने के लिए आपको क्या करना होता है, कुछ डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होते हैं जो कि आपको अपनी ब्रांच में सबमिट करवाने होते हैं, जैसे कि रिवाइवल फॉर्म आपको चाहिए होता है, आधार कार्ड चाहिए, आपको पैन कार्ड चाहिए, एक कैंसिल चेक चाहिए होता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी डिटेल्स आपको क्या करनी होती हैं, अपनी ब्रांच में सबमिट करनी होती है। फ्रेंड्स, रिवाइवल का जो अमाउंट है अगर पचास हज़ार से ऊपर का है तब ये अमाउंट आपका चेक में जमा होता है। दोस्तों, अगर आप भी अपनी पॉलिसी को रिवाइवल करवाने का सोच रहे हैं और आपकी पॉलिसी जो है तीन साल से ऊपर आपकी पॉलिसी चल चुकी है और आप उसको रिवाइवल करवाने का सोच रहे हैं तो आप उसको रिवाइव करवा सकते हैं पॉलिसी को पाँच साल के अंदर अंदर। यानी कि आपकी पॉलिसी लैप्स होने के बाद पाँच साल के अंदर अगर आप अपनी पॉलिसी को चालू करवाना चाहते हैं तो आप अपनी पॉलिसी को चालू करवा सकते हैं। लेकिन पाँच साल पूरे होने के बाद अगर आप छठे साल ये सोचें कि आप अपनी पॉलिसी को चालू करवाना चाहते हैं तब आप उसको चालू नहीं करवा सकते हैं। दोस्तों, किसी भी बंद पड़ी पॉलिसी को चालू करवाने के लिए हमें पाँच साल का समय होता है। अगर उस पाँच साल के अंदर में हम अपनी पॉलिसी को चालू नहीं करवाते हैं फिर हम उसको चालू नहीं करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये चीज़ भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगी कि अगर कोई अपनी पॉलिसी को चलाना ही नहीं चाहता है और एक साल का प्रीमियम देने के बाद वो अपनी पॉलिसी में प्रीमियम नहीं भरता है तब क्या होगा? तो फ्रेंड्स, अगर आपने सिर्फ और सिर्फ एक साल अपने पॉलिसी का प्रीमियम दिया है और अब आप अपनी पॉलिसी को चलाना नहीं चाहते, लेकिन आप ये चाहते हैं कि जो आपने प्रीमियम जमा किया था वो आपको रिफ़ंड मिल जाए, रिटर्न मिल जाए, तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता है। एलआईसी में कम से कम तीन साल हमें अपनी पॉलिसी को चलाना होता है, रन करना होता है, उसके बाद ही हम अपनी पॉलिसी का जो हमने प्रीमियम जमा किया है उसका कुछ परसेंट तक रिफ़ंड ले सकते हैं। लेकिन अगर आपने सिर्फ और सिर्फ एक साल, दो साल, ढाई साल अपनी पॉलिसी को चलाया है तो आप अपनी पॉलिसी का जो प्रीमियम है उसका रिफ़ंड नहीं ले सकते। तो फ्रेंड्स, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैंने आपको कुछ छोटी से छोटी चीज़ बताने की कोशिश की। I hope आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी अच्छे से क्लियर हुई हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपका भी कोई सवाल है और आप हमें पूछना चाहते हैं तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसी के साथ साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल की बेल बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कीजिए। दोस्तों, इसी के साथ साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए, खुश रहिए। Bye friends.